Namaste car, और आज हम खड़े हैं अमेरिकन sedan के सामने जिसका नाम है Chevrolet Cruze. Nineteen seventy two में लॉन्च हुई थी और ये सेवन्थ जनरेशन का Facelift आप देख रहे हैं। Diesel और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आती थी। शुरू होती थी thirteen lakh forty thousand rupees से और टॉप मॉडल की कीमत थी seventeen lakh fifty thousand rupees. और ये top model L T Z automatic आप देख रहे हैं। डेविड लियोन ने डिज़ाइन की है ये क्रूज़। दो हज़ार सोलह से क्रूज़ की सेकंड जनरेशन इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च हो चुकी है। अब क्रूज़ अवेलेबल नहीं है क्योंकि दो हज़ार सत्रह से शेवरोले ब्रांड India में बंद हो चुका है। क्रूज़ की फर्स्ट जनरेशन नाइनटीन सेवेंटी टू की सेहैन केमिना थी। उसके बाद आई डेवू मैप्सी, फिर डेवू लीमैंस, फिर डेवू सीएलओ, उसके बाद आई डेवू न्यूबिरा, उसके बाद शेवरोले ऑप्ट्रा और उसको रिप्लेस किया Chevrolet Cruze ने। दो हज़ार एक की first generation Maruti Suzuki Ignis को भी शेवरोले बनाती थी क्रूज़ के नाम से, बट अब वो नाम सिर्फ इसी कार पे यूज़ होता है। डेवलपमेंट के दौरान J three hundred code name था क्रूज़ का। फ्रंट स्कर्ट्स के साथ फ्रंट बम्पर डिज़ाइन है और ये L E D D R L और प्रोजेक्टर फॉग लैम्प। और ये है गोल्डन शेवरोले बो टाई के साथ dual port front grille, chrome horizontal slats और हनीकॉम्ब ग्रिल डिज़ाइन है। शेवरोले का लोगो और ये dual bezel design headlamp, rain sensing wipers हैं और ये सनरूफ, ये antenna, O R V M पे टर्न इंडिकेटर्स हैं और ये two point zero litre engine की बैजिंग।
Daewoo Lacetti Premier या होल्डन क्रूज भी Chevrolet Cruze पे ही बने थे। क्रूज से ऊपर शेवरोले मलीबू और इम्पाला sedan आती हैं। China और यू एस ए क्रूज के सबसे बड़े मार्केट हैं। चार पॉइंट छह मीटर लेंथ है, एक पॉइंट चार मीटर हाइट है और पंद्रह सौ साठ के जी कर्ब वेट है क्रूज का। क्रूज का पैंसठ percent body structure high strength steel से बना है। तीन साल या एक लाख किलोमीटर की वारंटी शेवरोले देती थी क्रूज पे। और ये हैं सोलह इंच के टेन स्पोक एलॉय व्हील्स, आगे पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। एलॉयज़ के बीच में भी शेवरोले का लोगो है। और ये क्रोम डोर हैंडल्स। क्रूज के प्रोडक्शन स्टार्ट होने के दिन जनरल मोटर्स के North American operations president Mark Reuss ने कहा था कि क्रूज ही हमारे लिए सब कुछ है। जनरल मोटर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कार है Cruze. Two twenty one prototypes की टेस्टिंग और सत्ताईस मंथ्स में तीन हज़ार करोड़ खर्च करने के बाद बनी थी क्रूज। जर्मनी से ओपल के साथ जनरल मोटर्स के कोरियन डिपार्टमेंट का काफ़ी मेजर रोल था क्रूज के डिज़ाइन और इंजीनियरिंग में। स्टेशन वैगन और हैचबैक बॉडी स्टाइल भी आते हैं क्रूज में, बट वो मॉडल्स India नहीं लाए गए कभी। और ये V C D I engine और ए टी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की बैजिंग। और ये top model Cruze L T Z की बैजिंग। और ये लिप स्पॉइलर, शेवरोले का लोगो और ये शेवरोले की बैजिंग और ये टेल लैम्प और ये stop lamp. India, Australia, Brazil, China, Colombia, Kazakhstan, Russia, South Korea, Thailand, U S A और वियतनाम में असेंबली होती थी क्रूज़ की। ये वाइट कलर आप देख रहे हैं, रेड, सिल्वर, ग्रे, ब्राउन और ब्लैक कलर का भी ऑप्शन आता था। और यहाँ से भरेंगे Diesel.
जनरल मोटर्स के डेल्टा टू प्लेटफॉर्म पर बनी है क्रूज़, जिसको ओपेल ने जर्मनी में बनाया है। इस प्लेटफॉर्म को ग्लोबल कॉम्पैक्ट व्हीकल आर्किटेक्चर या जी सी वी भी कहा जाता है। इसी प्लेटफॉर्म पे दो हज़ार चौदह Opel Astra, दो हज़ार पंद्रह Buick Verano, Opel Zafira Tourer, दो हज़ार पंद्रह Cadillac E L R और ओपेल कैस्काडा भी बने हैं। fourteen hundred C C, sixteen hundred C C, eighteen hundred C C petrol engines, sixteen hundred C C, seventeen hundred C C diesel engines और five speed manual transmission variants भी आते थे, बट वो India में अवेलेबल नहीं थे। सेफ्टी के लिए Australian NCAP, China NCAP, Euro NCAP, Korea NCAP और N H T S A ने फाइव में से फाइव स्टार्स दिए थे क्रूज़ को। आई I H S ने भी हाईएस्ट गुड रेटिंग दी थी क्रूज़ को। आगे लीनियर सिलेंड्रिकल कॉइल स्प्रिंग और ट्यूबुलर स्टेबलाइजर बार सिस्टम के साथ मैकपर्सन स्ट्रट सस्पेंशन और पीछे non linear mini block coil spring, twin tube gas filled type के साथ कंपाउंड क्रैंक टाइप सस्पेंशन मिलेंगे। Twin tube gas filled type front and rear shock absorbers हैं। सेफ्टी के अंदर four airbags, A B S, four channel rear parking assist, rear parking camera, immobiliser, anti theft alarm, auto door lock, crash में ऑटो डोर अनलॉक, फ्रंट और rear crumple zone, safety cage, under body coating, electric dual horn, battery run down protection, I S O fix child seat mounting और height adjustable front seat belts मिलेंगी। World touring car championship, British touring car championship, Scandinavian touring car championship और कई मोटर स्पोर्ट इवेंट्स में भी विनर रही है क्रूज़। और ये क्रोम फिनिश में टेल पाइप। क्रूज़ का मतलब होता है घूमना या ड्राइव पे जाना। ये रियर कैमरा और की से ही ओपन हो जाएगा बूट। तो यहाँ आपको मिलती है फोर सेवेंटी लीटर की बूट स्पेस और यहाँ साइड में हुक दिया गया है, साइड में थोड़ी स्पेस है और इसको उठाएंगे तो यहाँ पर स्पेयर व्हील।
आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। तो नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर दिया गया है डोर पे, क्रोम हैंडल है, यहाँ साइड में थोड़ी स्पेस दी गई है, पावर विंडो का बटन, काफ़ी स्पेस है यहाँ पे भी। और ये है jet black leather upholstery, titanium colour की स्टिचिंग है, दो हेडरेस्ट मिलेंगे, सीट के पीछे पॉकेट्स दी गई हैं। और ये आर्मरेस्ट, दो ग्लास होल्डर्स मिलेंगे आर्मरेस्ट पे, और सनरूफ और लाइट मिलेगी बीच में। और ये है ट्वेल्व we का चार्जिंग पोर्ट और ये रीडिंग लाइट। और ऐसा दिखता है डैशबोर्ड। ब्लैक और टाइटेनियम रैप अराउंड थीम है, टिल्ट और टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। तो यहाँ पर भी नीचे बॉटल होल्डर और काफ़ी स्पेस दी गई है, स्पीकर है, chrome door handle, O R V M के कंट्रोल्स, पावर विंडो का बटन, काफ़ी स्पेस है यहाँ पे, स्पीकर, यहाँ पर भी थोड़ी स्पेस दी गई है। और ऐसे इतनी आगे की seats, hydraulically assisted rack and pinion steering है, six way power adjustable driver seat मिलेगी। ये शानदार जेट ब्लैक Leather अपॉल्स्ट्री।
ये पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, ये ड्राइवर के लिए थोड़ी स्पेस दी गई है यहाँ पे, और ये लाइट के कंट्रोल्स हैं, A C vent. Chevrolet Corvette sports car से inspired dual cockpit interior design है क्रूज का। और ये Leather फिनिश में आर्मरेस्ट, इसके अंदर भी काफ़ी स्पेस है, ऑक्स और यू एस बी का पोर्ट है, एश ट्रे can है, लाइटर है, ये लाइटर। यहाँ पर दो ग्लास होल्डर्स मिलेंगे, ये manual hand brake, twelve का चार्जिंग पोर्ट, और ये है six speed automatic transmission. Six speed manual transmission का भी ऑप्शन आता था। और ये है ट्रॉपिकलाइज्ड इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमेटिक ए सी, और ये लॉक अनलॉक करने का बटन, और ये इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स हैं यहाँ पे, सी डी चेंजर, फ़ोन के कंट्रोल्स, होम, पावर का बटन है। और ये है my link touch screen infotainment, support करेगा C D, radio, aux, U S B, apps, Bluetooth, voice control, Grace Note software और एप्पल सिरी आईज फ्री। ये pictures, tone, Bluetooth, time, radio settings, phone settings, display settings, vehicle settings, और ये phone, radio, F M, U S B, C D, aux के कंट्रोल्स हैं। ये एफ एम, ये शानदार डैशबोर्ड की फिनिश, यहाँ पर भी थोड़ी स्पेस दी गई है।
एयरबैग का बैजिंग और ये लाइट के साथ ग्लो बॉक्स और ये passenger side vanity mirror light के साथ, रियर व्यू मिरर, यहाँ पर भी दो लाइट्स मिलेंगी और ये सनरूफ के कंट्रोल्स हैं। और ये है पिंच गार्ड और प्रोटेक्टिव मैश के साथ इलेक्ट्रिक सनरूफ। और यहाँ पर सन ग्लास होल्डर है, या इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। और ये है three spoke leather wrap power steering. और ये क्रूज कंट्रोल के बटन्स हैं, शेवरोले का लोगो और ये वॉइस कंट्रोल, फ़ोन के कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल और ये मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले के कंट्रोल्स, लाइट के कंट्रोल्स, ये वाइपर के कंट्रोल्स हैं। और ये है आईसी ब्लू हाईलाइट में ट्रिपल पॉड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, साथ में मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले है जो दिखाएगा ट्रिप मीटर, एवरेज, रेंज और एवरेज स्पीड। आइए फ्रंट का बोनेट खोलते हैं और देखते हैं two thousand C C diesel engine. तो ये है two thousand C C inline four cylinder V C D I General Motors का family Z diesel engine. One sixty three horse power है, three sixty N M torque है, फोर्टीन का एवरेज मिलेगा सिक्सटी लीटर के फ्यूल टैंक से। मैनुअल ट्रांसमिशन में सेवनटीन का एवरेज मिलेगा। Two hundred ten kilometre per hour की टॉप स्पीड है। V C D I का फुल फॉर्म है variable geometry common rail diesel injection. V M Motri भी बनाती थी ये V C D I engine, but उसको फिर जनरल मोटर्स का फैमिली जेड इंजन ने रिप्लेस कर दिया। और ये कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं यहाँ पे, ये कुछ वार्निंग्स हैं यहाँ पे। Two hundred ten kilometre per hour की टॉप स्पीड है इस V C D I engine की। S A E five W thirty high performance synthetic motor oil use करती है क्रूज़।
तो ये थी two thousand C C General Motors Family Z diesel engine की साउंड। आइए फ्रंट का पैसेंजर साइड डोर खोलकर देखते हैं। यहाँ पर भी नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर हैं और ये शानदार कॉर्वेट से इंस्पायर्ड कॉकपिट डिज़ाइन। तो कैसी लगी आपको Chevrolet Cruze, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.